64 योगनियों का प्रादुर भाव माकाली से ही हुआ है। 64 योगनिया अस्रिष्टी के विभिन आयामों पर शासन करती हैं। और हर एक योगनी का एक विशिष्ट चरित्र है। मुख्यते इनका संबंद या कहें सामान्यकारक आठ मात्रिकाउं से है। जिसमें हम हमारे धर्म गरंतों से ले गई कथाएं डालते हैं। लिंक आपको डिस्किप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आईए अब चलते हैं विडियो की ओर। ये सभी आद्या शक्ति काली के ही भिन भिन अवतारी अंच हैं। और देवी महात्मे के अनुसार इन आठ दे देवों के ही नारित्व रूप माना जाता है। ये साथ देवियां अपने पतियों के वाहन तथा आयुद के साथ यहां उपस्तित होती है। आठवी मात्रिका स्वैम माकाली हैं। हर एक मात्रिका की सहायक आठ शक्तियां हैं। इसलिए इनकी संख्या चौसट हो जाती कि ये मातरिकाए कौन-कौन है और किन देवों से सμबंदित है नंबर एक ब्रह्माणी भगवान ब्रह्मा उनके चार सिर और चार भुजाएं है ब्रह्माजी की ही तरह इनका वाहन हंस है नंबर दो महेशवरी भगवान शिव भगवान शिव की ही तरह उनकी जटाओं में अर्ध चंद्र है और उनका वाहन नंदी है चतुर भुजाओं में त्रशूल खडगा दी है नमबर तीन कौम्मारी कार्तिके जी उनका वाहन में यूर है वे अपने हाथों में शक्ती दंड आधी धारन करती है नमबर चार वैशनवी भगवान विशनु वन माला पहने हुए देवी वैशनवी के दो हाथों में शंक्व चक्र है इनकी सवारी विशनु जी की ही तरह गरुड ही है नमबर पांच एंद्री देवराजिंद्र वे अपने वाहन हाथी पर विराजमान होकर वज्र धारन करती है नमबर चे वाराही वाराह भगवान विशनु के वाराह अवतार की ही तरह गिंदेवी का चेहरा वाराह वो धड़ मनुश्य का है हाथों में दंड, खडग, खेतका और पाश धारन करती है और कहीं कहीं भैसे पर वी सवार दिखाई गई है नमबर साथ नारसी ही भगवान नरसे है इनका चेहरा सेह वा धड़ मानव का है और हाथों में शंक, चक्रत, शूल, डमरू आधी धारन करती है और अंत में आती है मा काली जिनें चामुंडा के नाम से भी जानते हैं एक मात्र वे ही ऐसी मात्र का है जिने किसी भी देव के स्त्री शक्ती अवतार के रूप में प्रस्तुत नहीं किया जाता रौद्र मुख मुद्रा वाली ये देवी के हाथों में कपाल शूल, नर्मुंड तथा अगनी है तथा इनका वाहन सियार है जैसे हमने पहले बताया योगनिया साक्षात आदी काली के ही अवतार हैं तथा सदैव माता पारवती की सक्यों की ही तरह उनके साथ ही रहती हैं देवी पारवती द्वारा लड़े गए प्रतेक युद्ध में समस्त योगनियों ने भाग लिया था और अपनी वीर्ता का परचे दिया था महा विद्याएं सिद्ध विद्याएं भी योगनियों की ही श्रेणी में आती हैं ये भी माकाली की ही भिन भिन अवतारी अंच हैं समस्त योगनिया अल्लोकिक शक्तियों से संपन्न हैं तथा इंद्रजाल, जादू, वशीकरण, मारन, स्तंबन, आदिक करम इनही की कृपा द्वारा सफल हो पाते हैं मुख्य रूप से आठ योगनिया अपने गुणों तथा सुभाव से भिन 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 रूप धारन करती हैं ये सभी तंत्र तथा योग विद्या में भी निपुन हैं सकंद पुरान के काशी खंड पुरवार्द के अनुसार भगवान शंकर राजा दिवोदास से काशी पुरी प्राप्त करना चाहते थे परन्तु राजा दिवोदास धर्म पूर्वग प्रजा का पालन करते और उनके राज्य में अपराद नाम की कोई चीज ना थी भगवान शिव के कहने पर समस्त देवताओं ने उन सर्वत्र शुद्ध राजा के छिद्र अर्थात कोई कमी डूनने की बहुत चेश्टा की किन्तु वे असफल रहे इंद्र आदि देवताओं ने दिवोदास के राज्य तथा शासन को असफल बनाने के लिए अनेक प्रकार के विघन उपस्तित किये किन्तु राजा ने अपने तपो बल से उन सब विघनों पर विजे पाई तदंतर मंदराचल से महादेव जी ने 64 योगनियों को राजा के छिद्र देखने के लिए काशी भेजा उन योगनियों ने विभिन रूप धारन कर लिए और अलग-अलग वेश धारन कर अलग-अलग कारियों में लग गई वे योगनियां 12 महीनों तक काशी में रहकर निरंतर चेश्टा करते रहने पर भी राजा का कोई छिद्र अर्थाद दोशना पा सकी परन्तु वे सब लोटकर मंदराचल भी नहीं गई तब से लेकर आज तक योगनियों ने कभी भी काशी को नहीं छोड़ा हाला कि वे तीनों लोकों में घूमती हैं आगे व्यास जी के पूछने पर सकंद देव इन योगनियों के बारे में बताते हैं कि यदि कोई मनुष्य इन 64 नामों का प्रति दिन फोर दोपहर और संध्या के समय जब करे तो उसके भूत प्रेद द्वारा दिये गए सारे कश्ट दूर हो जाते हैं इनके 64 नामों का पाठ करने वाले को ना डाकिनी, शाकिनी, कुश्मांड और ना ही कोई अन्य राक्षस कश्ट दे सकता है ये नाम, युद, वाद, विवाद, आदी में विविजे प्रदान करते हैं जो योगनी पीठों की सेवा करता है उसे वांचित शक्तियां प्राप्त होती हैं और यदि कोई अन्य मंत्रों को भी उनके आसनों के सामने दोहराता है उसे भी शक्तियां प्राप्त होती हैं यग्ये पूजा और प्रसाथ तथा धूप और दीपक के समर्पन से योगिनी जल्दी ही प्रसन हो जाती हैं और वे सभी चाओं को अवश्य पूर्ण करती हैं अश्वयुज के महीने में शुकल पक्ष के पहले चंदर के दिन से शुरू होकर नौवे दिन तक मनुश्य को योगिनीयों की पूजा करनी चाहिए इससे वे जो चाहे प्राप्त कर सकता है काशी तीर्थ यात्रा करते समय इनकी अराधना भी अवश्य करनी चाहिए अन्य था उनके कारें में ये विघन डाल सकती हैं अलग अलग पुरानों में इन 64 योगनीयों के नामों में थोड़ा अंतर अवश्य मिलता है वैसे तो भारत में इनके कई पीठ हैं पर मुखे पी ठोड़ी सा और मद्य प्रदेश में इस्तित हैं जै मा काली आज की वीडियो में बस इतना ही आशा करते हैं कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा इसे लाइक वश्य करें जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हमें बहुत खुशी होगी किसी भी प्रक